Hello kids, good morning, how are you all? I hope you all are fine. बच्चों हमने अमारी जो लास्ट हिंदी की क्लास थी, उसमें ओ की मात्रा वाले तीन वर्णों वाले शब्दों को बनाना सीखा था. है ना हमने अमारी लाइर क्लास में जो तीन वर्णों वाले शब्दों को हमने बनाना सीखा था. Now I am going to teach you O की मात्रा से बनने वाले चार वर्णों वाले शब्द. आज हम चार वर्णों वाले शब्दों को बनाना सीखेंगे, ओके? So please all of you take out your Hindi notebook, pencil and eraser. Yes, first of all write down today's date. Today's date is 25, 1 month and 2022 year. फिर आपको heading लिखना है O की मात्रा चार वर्णों वाले शब्द. Yes, आज हम चार वर्णों वाले शब्दों को सीखेंगे. Yes, अब लिखना स्टार्ट करेंगे. सबसे फर्स लिखेंगे. क, प्लस, म, प्लस, ज, प्लस, ओकी मात्रा, प्लस, र. अब देखो इसमें कितने वर्ण है? One, two, three, four. Four वर्ण है ना? क, म, ज, के साथ ओकी मात्रा लगी तो जो, र. ये क्या शब्द बन गया? कमजोर. क्या बन गया? कमजोर. Okay. Yes, क्या शब्द बन गया? कमजोर. एक लाइन को छोड़कर नेक्स लाइन में लिखेंगे नमबर तू. ख, प्लस, र, प्लस, ग, प्लस, ओकी मात्रा, प्लस, श. अब देखों, ख, र, ग, के साथ ओकी मात्रा लगी तो गो, श. क्या हो गया बिटाई ये? खरगोश. क्या हो गया? खरगोश. ओके, ये शब्द बना खरगोश. अभी, अगेन, एक लाइन छोड़कर नमबर त्री लिखेंगे. नमबर त्री पे हम लिखेंगे. क, क के साथ आकी मात्रा. प्लस, म, प्लस, च, च के साथ ओकी मात्रा, फिर, र. अब देखों, क के साथ आकी मात्रा लगी तो का, म, च के साथ ओकी मात्रा लगी तो चोर, का, म, चोर. क्या हो गया बिटाई? काम, चोर. काम चोर ओके यह हो गया काम चोर अगें एक लाइन छोड़कर नेक्स लाइन में लिखेंगे नमबर फोर नमबर फोर में है स प्लस र प्लस आ की मात्रा प्लस ब ब की साथ ओ की मात्रा प्लस र अब देखो यह है स र के साथ आ की मात्रा र ब के साथ ओ की मात्रा बोर स रा बोर क्या हो गया स रा बोर स रा बोर और लास्ट है नमबर फाइफ नमबर फाइफ पे लिखेंगे ज ज के साथ ओ की मात्रा प्लस का निशान प्लस का निशान श, श के साथ ओकी मात्रा प्लस र अब देखो, ज के साथ ओकी मात्रा लगी तो जो श के साथ ओकी मात्रा लगी तो शोर क्या बना शब्द? जोर शोर तो इस तरह से आज आपका होमवक है चार वर्णों वाले शब्दों को अपनी कॉपी में लिखना फिर नीचे लिखना आपको सेम होमवक ठीक है ना, आपको अच्छे से चार वर्णों वाले शब्दों को करना है अपनी कॉपी में लिखना है और इनको पढ़ना भी सीखना है और हूंब करके मैम को सेंड करना ओके बबाई टेक कियर